आज के टाइम में बहुत ज़्यादा केसेस देखे जा रहे हैं जिनमें कि ट्यूब में इशू रहता है। मोस्ट ऑफ केसेस में pid, इन्फेक्शन, कई बार मिसकैरेज के बाद ऐसी कंडीशन होती है। तो बंद ट्यूब्स में कैसे प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं? क्या केवल आईवीएफ या लैप्रोस्कोपी ही तरीका है? हमारे बहुत सारे फॉलोवर्स, बहुत सारे व्यूअर्स ने 11 साल, 13 साल पुरानी ट्यूबल ब्लॉकेज को ओपन किया है होम रेमेडीज से। सो आपके लिए भी पॉसिबल है। नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube saheli channel में। tube blockage को होम रेमेडीज से, आयुर्वेदिक पद्धति से किस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। कुछ उपाय जो घरेलू हैं वो बहुत इफेक्टिव हैं, अमेजिंग हैं, उनके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं और ये प्रमाणित हो चुका है। तो इसके लिए आपको क्या-क्या उपाय करना है फ्रेंड्स, अगर आपका tube blockage है तो सबसे पहले आपको उसका कारण समझना होगा। तो इसमें मेडिकल इंटरवेंशन चाहिए, आप अपने डॉक्टर से जांच कराएं, कारणों का पता लगाएं। उससे क्या होगा कि जो भी रेमेडी आप करने जा रहे हैं आपको समझ में आएगा कि आपका प्रॉब्लम क्या है, उसके लिए किस रेमेडी को अच्छे से यूज़ करना, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप उसको फॉलो कर पाएंगे। तो आइए मैं कुछ आपको उपाय बताती हूँ। सबसे पहले डाइट में कुछ चेंजेस बताऊंगी। कई चीज़ें होती हैं जो बहुत शीतल होती हैं, प्रकृति में ठंडी होती हैं, जैसे कि बनाना है, दही है, कुछ ऐसी चीज़, कच्ची सब्जियां हैं, कच्ची चीज़ें अगर आप खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स अगर आप लेते हैं तो आप इनको बंद कर दें। जो ठंडे तासीर की चीज़ें हैं इनसे आप थोड़ी सी दूरी रखें। लेकिन जैसे आप दही लेना चाहते हैं तो आप बटर मिल्क बनाएं, छाछ बनाएं, उसमें हींग जीरे का तड़का लगा दीजिए, तब आप उसको ले सकते हैं। लेकिन डायरेक्टली ठंडी चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह को, कच्ची चीज़ों को आप यूज़ ना करें। हल्का स्टिर फ्राई करें, कुक करें और तब उसको यूज़ करें। दूसरा, हल्दी का दूध, लौंग, तेज पत्ते की चाय बहुत अमेजिंग है क्योंकि इनमें काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और हीलिंग प्रॉपर्टी है, वार्मिंग प्रॉपर्टी है इनके अंदर, हल्दी दूध के अंदर। तो नाइट में हल्दी दूध ले सकते हैं या जब भी आपको लगे टी टाइम पे आप टर्मरिक मिल्क ले सकते हैं। इससे इम्यूनिटी इंप्रूव होगी, इन्फेक्शन की कंडीशन इंप्रूव होती है और ट्यूब ओपन होने में काफ़ी हेल्प मिलती है। लौंग, तेज पत्ते, मोरिंगा के पत्ते, अजवाइन, अदरक, इनको बहुत थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इस्तेमाल करके आप रोज़ इनकी चाय ले सकते हैं। ये काफ़ी फ़ायदेमंद होगी क्योंकि इन सारे स्पाइसेस जो हैं इनमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, काफ़ी सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट भी होते हैं और ये वार्मिंग प्रॉपर्टी के होते हैं, इसलिए हीलिंग में काफ़ी हेल्प करते हैं। इनके अंदर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, तो आपके इन्फेक्शन को भी दूर करने के लिए बॉडी के अंदर एज अ मेडिसिन ये काम करेगा अगर आप फूड के फॉर्म में इनको लेते हैं। कहते हैं कि आहार ही हमारी दवा बन जाती है, बस लेना आना चाहिए। तो लेने का तरीका हम यहाँ पर आपको समय समय पर बताते रहते हैं। आपको कई सारी सब्जियों को यूज़ करना समझ लेना होगा, जैसे कि चुकंदर और टमाटर या गाजर के साथ आप सूप बना सकते हैं इन तीनों का, उसको ले सकते हैं। पालक का यूज़ कर सकते हैं आप, टोमेटो सूप आप ले सकते हैं। तो वेजिटेबल्स जो हैं, बीन्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, इनको आप सूप के फॉर्म में लें, काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आपको वेट लॉस करने में भी हेल्प करेगी, क्योंकि कई बार बहुत ज़्यादा वेट होने पर भी tube blockage की प्रॉब्लम होती है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है बॉडी में, तब भी होती है। और फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन करने से वो धीरे-धीरे उसमें फ़र्क पड़ता है, हेल्प मिलता है tube blockage को ओपन करने में। सो, ऐसे कंडीशन में ये जो वेजिटेबल्स हैं इनका सूप आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। प्लस ये बॉडी पीएच को कंट्रोल करने और इन्फेक्शन से फाइट करने में आपके शरीर की मदद करने वाली है। इसलिए याद रखें कि आपको वेजिटेबल्स को अच्छे से यूज़ करना है। तीसरी चीज़ है FERTILITY MASSAGE. तो FERTILITY MASSAGE या तो CASTOR OIL से करें या फिर तिल के तेल से करें और FERTILITY MASSAGE करने के बाद में हॉट वाटर बॉटल या हॉट वाटर बैग से सिकाई ज़रूर करें ताकि जो ऑयल है, जो ऑयल का इफेक्ट आपकी बॉडी पे आना है उसके लिए ऑयल बॉडी में एब्जॉर्ब हो सके अच्छे से। इसके अलावा विपरीत करणी आसन, जो कि हजारों साल पुराना योगाभ्यास है, विपरीत करणी आसन करने से आपकी प्रजनन की शक्ति जागृत होती है, ब्लड फ्लो इम्प्रूव होता है और tube blockage भी ओपन होने में हेल्प मिलती है। तो इनसे रिलेटेड आप मेरे डिटेल वीडियो ज़रूर देखें। हर एक विषय पर मैंने आप सभी के लिए डिटेल में इंफॉर्मेशन शेयर की है YouTube saheli channel पर। इसके अलावा आयुर्वेद में योनि धूपन का वर्णन है। इससे अगर आपको इन्फेक्शन है तो वो कंट्रोल होता है। तो हफ्ते में दो बार, अगर इन्फेक्शन बहुत पुराना है, बहुत ज़्यादा है, तो हफ्ते में दो बार ज़रूर आप अजवाइन की धूनी प्रिपेयर करें और उसे लें। इसके अलावा अजवाइन की चाय या अजवाइन सोक्ड वाटर, जो इन्फ्यूज़न रात भर आप अजवाइन को पानी में डाल के प्रिपेयर करते हैं, उसको भी आप अपने डे टाइम में यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से इन्फेक्शन को जीत पाएंगे आप और बहुत अच्छे से tube blockage की प्रॉब्लम दूर हो सकेगी। तो आशा करती हूँ ये जानकारी आपके लिए उपयोगी हो, आपकी समस्या का भी बहुत जल्दी हल निकले। शुभकामनाओं के साथ जुड़े रहें हमारे साथ। Bye bye.